हिमाचल प्रदेश के नए मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के सामने कई बड़ी चुनौतियाँ हैं। मुख्यमंत्री तो बन गए, सरकार तो बन गई है, लेकिन चुनौतियाँ बहुत बड़ी हैं। चुनौतियाँ उन वादों की है जो बड़े बड़े वादे किए गए हैं, तो चुनौती कम गुटबाजी की भी नहीं है। हिमाचल कांग्रेस में गुटबाजी भी एक बड़ा तनाव बन सकती है सुखविंदर सुक्खू के लिए। सुखविंदर सिंह सुक्खू सरकार का मंत्रिमंडल शिमला जिले से अधिक दावेदार होने के वजह से फंस गया है। मंत्रियों के नाम तय करने को लेकर अभी कुछ दिन और कांग्रेस की माथापच्ची जारी रहने वाली है। ऐसे में रविवार को शपथ समारोह के बाद देर शाम तक चुनाव पर्यवेक्षकों, जिनमें हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री भूपिंदर सिंह हुड्डा और प्रदेश प्रभारी राजीव शुक्ला हैं, उन्होंने मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू और उप मुख्यमंत्री मुकेश अग्निहोत्री के साथ सीसिल होटल में लंबी मंत्रणा की है। ऐसे में मंत्री पद के लिए विधायकों को अभी कुछ दिनों तक इंतजार करना पड़ेगा। शिमला जिले से अधिक दावेदार होने की वजह से सुक्खू सरकार का मंत्रिमंडल फंसा हुआ है और कांग्रेस के लिए एक बहुत बड़ी चुनौती है कि किन किन चेहरों को जगह दी जाएगी, जिन्हें जगह नहीं मिलती है उनकी नाराजगी को कैसे दूर किया जाएगा। जिला शिमला से विक्रमादित्य सिंह है, अनिरुद्ध सिंह है, रोहित ठाकुर है, कुलदीप सिंह राठौर हैं, इनकी दावेदारी मंत्री पद के लिए की जा रही है। वीरभद्र परिवार को प्रदेश सरकार में भागीदार बनाने के लिए विक्रमादित्य सिंह को मंत्री पद मिलना लगभग तय माना जा रहा है। चर्चा है कि pratibha singh अपने बेटे विक्रमादित्य सिंह को कैबिनेट में अहम विभाग, सिर्फ मंत्रिमंडल नहीं, मंत्रिमंडल या पोर्टफोलियो कितना महत्वपूर्ण होता है इस पर भी ध्यान रहेगा, ये अहम विभाग देने के लिए वो कह सकती हैं। ऐसे में दूसरे पद के लिए अनिरुद्ध सिंह, रोहित ठाकुर और कुलदीप सिंह राठौर में मुकाबला बढ़ गया है। अनिरुद्ध सिंह तीसरी बार विधायक बने हैं। कंसुप्टी विधानसभा सीट से उन्होंने भाजपा के वरिष्ठ नेता और मंत्री रहे सुरेश भारद्वाज को हराया है। अनिरुद्ध को सुक्खू के खास विधायकों में गिना जाता है। अनिरुद्ध समर्थकों का तर्क है कि विक्रमादित्य सिंह को मंत्री बनाने से ऊपरी शिमला को भी प्रतिनिधित्व मिल रहा है। विक्रमादित्य सिंह मूल रूप से रामपुर से संबंध रखते हैं। ऐसे में शिमला से अनिरुद्ध की दावेदारी जताई जा रही है। रोहित ठाकुर चौथी बार विधायक बने हैं। इनके समर्थक ऊपरी शिमला का हवाला देकर मंत्री पद की मांग कर रहे हैं। पहली बार चुनाव जीते कुलदीप सिंह राठौर पूर्व में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष भी रहे। पार्टी ने चार उपचुनाव उनकी अगुवाई में जीते हैं। इनके समर्थकों का दावा है कि विधानसभा चुनाव की जीत की नींव उपचुनाव में पड़ी थी। राठौर ने पार्टी को एकजुट किया। बयालीस सालों से संगठन से जुड़े हुए हैं, इनकी अनदेखी नहीं की जा सकती है। उधर रोहड़ से विधायक बने मोहनलाल ब्राक्टा के समर्थक उनके लिए अनुसूचित जाति वर्ग से मंत्री पद देने की वकालत कर रहे हैं। रामपुर से विधायक बने नंदलाल को प्रतिभा गुट से माना जाता है। pratibha singh के कोटे से इनके लिए भी मंत्री पद को लेकर लॉबिंग की जा रही है। इन समीकरणों ने कांग्रेस पार्टी को उलझा दिया है। कांगड़ा जिला से कितने मंत्री बनाए जाएँगे इसको लेकर भी पार्टी में मंथन जारी है। सुधीर शर्मा, चंद्र कुमार, आशीष बुटेल और संजय रत्न मंत्री पद की दौड़ में शामिल है। पार्टी नेताओं के अनुसार कुल्लू, सोलन, सिरमौर, किन्नौर, बिलासपुर, चंबा जिला को एक एक मंत्री मिलना तय है।
वरिष्ठ नेताओं ने नाम भी लगभग तय कर दिए हैं। मंडी और लाहौल स्पीति जिला को प्रतिनिधित्व देने को लेकर पार्टी अभी पसोपेश में है। बताया जा रहा है कि जिन जिलों को मंत्री पद नहीं मिलेगा, वहां से विधानसभा अध्यक्ष और उपाध्यक्ष बनाकर राजनीतिक संतुलन बरकरार रखने की कोशिश की जाएगी। कांग्रेस के लिए पार्टी के अंदर की गुटबाजी के साथ साथ चुनावी घोषणा पत्र में किए गए बड़े बड़े वादों को पूरा करना भी एक चुनौती है। इसके लिए सुक्खू सरकार को पैसा जुटाना होगा। एक अनुमान के मुताबिक कांग्रेस के वादों को पूरा करने में एक साल में करीब दस हजार करोड़ रुपए खर्च करने होंगे। अब सवाल ये भी उठता है कि इतना पैसा आएगा कहां से। अभी सुक्खू सरकार के मंत्रिमंडल को तय नहीं कर पाई है कांग्रेस, इस पर माथापच्ची जारी है। मंत्रिमंडल के सदस्यों का ऐलान होने के बाद उनका शपथ ग्रहण समारोह होगा। इसके बाद सुक्खू अपनी पहली कैबिनेट की बैठक करेंगे। बताया जाता है कि इसमें सुक्खू दो बड़े चुनावी वादों को पूरा करने का ऐलान कर सकते हैं। इसके अलावा भी कुछ बड़े फैसले किए जा सकते हैं। तो ऐसे में हम आपको उन वादों के बारे में एक बार फिर बता देते हैं जो कांग्रेस की तरफ से चुनाव के दौरान किए गए थे और जिनकी जिम्मेदारी अब सुखविंदर सिंह सुक्खू की कैबिनेट पर इनको पूरा करने की जिम्मेदारी आ गई है। कितने लोगों को इससे फायदा होगा इसका भी अंदाजा लगाइए। इन वादों को एक बार फिर बताते हैं। सबसे पहले बताते हैं कि किन दो वादों को पहली कैबिनेट में पूरा कर सकती है कांग्रेस की सरकार। सबसे बड़ा मुद्दा पूरे चुनाव में, जी हां बिल्कुल ठीक आपने मेरे बोलने के पहले पहचान लिया होगा, पुरानी पेंशन स्कीम, ये सबसे बड़ा मुद्दा था, ये बहाल होगी, सबसे बड़ा वादा ये था। चुनाव के दौरान कांग्रेस का ये सबसे बड़ा वादा था। प्रियंका गांधी ने अपनी हर सभा में इसका ऐलान किया था कि सरकार बनने के बाद पहली ही कैबिनेट में पुरानी पेंशन स्कीम बहाल करने का फैसला ले लिया जाएगा। अब कांग्रेस चुनाव जीत भी चुकी है। बताया जाता है कि हिमाचल प्रदेश के बड़े प्रशासनिक अफसर इसके लिए हिसाब किताब करने में भी जुट गए हैं। कांग्रेस सरकार के इस फैसले से हिमाचल प्रदेश के करीब सवा लाख सरकारी कर्मचारियों को फायदा मिलेगा। दूसरा बड़ा वादा, एक लाख लोगों को रोजगार दिया जाएगा। ये बहुत बड़ा वादा था और कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी ने अपनी लगभग हर चुनावी सभा में ये वादा किया है, कई बार दोहराया इसको। उन्होंने ऐलान किया था कि कांग्रेस की सरकार बनने के बाद पहली कैबिनेट की बैठक में एक लाख रोजगार का वादा पूरा किया जाएगा। प्रियंका ने दावा किया था कि अभी हिमाचल प्रदेश में पैंसठ हजार सरकारी पद खाली हैं, इन सभी को भरा जाएगा। कांग्रेस ने पांच साल के अंदर पांच लाख युवाओं को रोजगार देने का वादा किया है। आइए अब आपको बताते हैं कौन से चुनावी वादे कांग्रेस के लिए आगे आने वाले दिनों में बड़ी चुनौती बन सकते हैं। महिलाओं को हर महीने पंद्रह सौ रुपये देने की बात कही है। हिमाचल प्रदेश की कुल अनुमानित जनसंख्या पचहत्तर लाख है, इनमें अड़तीस लाख के करीब पुरुष हैं और छत्तीस लाख नब्बे हज़ार के आसपास महिलाएं हैं। कांग्रेस ने चुनाव के दौरान आधी आबादी को पेंशन देने की बात कही थी। वोट हासिल करने के लिए एक बहुत बड़ा वादा था, पंद्रह सौ रुपये हर महीने दिए जाएंगे महिलाओं को। बताया जाता है कि कुछ महीने के अंदर इस पर हिमाचल प्रदेश की नई सरकार फैसला ले सकती है। एक और बड़ा वादा, 300 यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी। महंगाई और बेरोजगारी की मार झेल रहे लोग कांग्रेस के इस वादे से काफ़ी प्रभावित हुए थे। बताया जाता है कि अगले दो से तीन महीने के अंदर कांग्रेस की नई सरकार इस वादे को भी पूरा करने के लिए बड़ा फैसला ले सकती है। बागवान तय करेंगे फलों की कीमत। आपको याद होगा कि सेब की कीमत को लेकर कितना मुद्दा बना था।
हिमाचल में सेब और अन्य फलों की खेती होती है। चुनाव के दौरान ये वादा किया गया था। अभी तक सरकार फलों की कीमत तय करती थी। उम्मीद है कि आने वाले कुछ महीनों के अंदर प्रदेश सरकार इसको लेकर भी कोई बड़ा फैसला ले ले। युवाओं के लिए 680 करोड़ रुपए का स्टार्टअप फंड लगाया जाएगा। अभी प्रदेश सरकार सत्तावन सौ करोड़ रुपए से ज्यादा घाटे में है और चौसठ हजार करोड़ रुपए का कर्ज चढ़ा हुआ है। ऐसे में फौरी तौर पर 680 करोड़ रुपए का फंड स्टार्टअप के लिए देने का ऐलान करना मुश्किल होगा। मुमकिन है कि आने वाले समय में सरकार इसको लेकर कोई बड़ा फैसला ले सकती है। चुनाव के दौरान कांग्रेस ने मोबाइल क्लिनिक से हर गांव में मुफ्त इलाज करने का वादा भी किया था। आने वाले एक दो साल में कांग्रेस अपने इस वादे को पूरा कर सकती है। इसके अलावा हर विधानसभा क्षेत्र में चार अंग्रेजी मीडियम स्कूल खोलने, गाय भैंस पालकों से हर दिन दस लीटर दूध खरीदने का वादा भी आने वाले समय में पूरा हो सकता है। हिमाचल प्रदेश पर चौसठ हजार करोड़ रुपए का कर्ज है, ये नहीं भूलना चाहिए। चुनौती इससे बढ़ती है। कांग्रेस ने चुनाव के दौरान कई बड़े वादे किए थे, अब उन्हें पूरा करने का समय आ गया। हालांकि इसमें सबसे बड़ी रुकावट बजट होगी। हिमाचल प्रदेश सरकार पर अभी चौसठ हजार करोड़ रुपए से ज्यादा का कर्ज है। घाटे की बात करें तो वित्तीय वर्ष दो हजार बीस इक्कीस में हिमाचल प्रदेश को सत्तावन सौ करोड़ रुपए का घाटा हुआ है। हिमाचल की नई सरकार को वादे पूरे करने के लिए अतिरिक्त पैसे की जरूरत होगी। ऐसे में ये कर्ज और बढ़ सकता है और ये सुखविंदर सिंह सुक्खू की बड़ी चुनौतियां हैं जो आने वाले दिनों में उन्हें फेस करनी है। और साथ ही साथ उनकी अपनी पार्टी में जो मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर माथापच्ची चलेगी और इसमें रूठों को मनाना है, रूठने से बचाना है, जैसी बहुत सारी चुनौतियां भी सुखविंदर सुक्खू के सामने रहने वाली हैं।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।